जब आप किसी ऐसे रज या कहें ऐसे स्थान से आते हैं जो अती पिछड़ा है जो गरीबी की चपेट में है तो आपका पहला लक्ष क्या होता है मुझे पूरा विश्वास है कि आप कहेंगे एक सेटल जॉब मतलब एक अच्छी तनखवा वाली नौकरी लेकिन भारत मा के एक बेटे ने इसके बदले चुना एक ऐसा काम जहां हर रोज हर कदम पर उसका वो काम बलिदान मांगता था जहां आपके शौर्य और पराकरम की कदम कदम पर अगनी परिक्षा ली जाती थी और इसे इत्तिफाक ही कहिए या कुछ और वो वीर सपूत इस धर्ती पर आया भी तो एक देश भक्ती वाले दिन जी हां 26 जनवरी 1982 दक्षिर सिक्यम जिले की नामची तहसील एक मां अपनी कोक से एक बबबर शेर को जन देती ह जिसे नाम मिलता है संजोग छित्री संजोग के पिता का निधन जब वो बहुत छोटे थे तभी हो गया था इसलिए उनका और उनकी बहन संगीता को संजोग के पिता के बड़े भाई ने गोद लिया था जैसा कि हमने आपको बताया उन्हें बचपन से ऐसा काम करना था जि पैरा कमांडो के लिए चैनित किया गया ये नाइन पैरा एसफ फोर्स थी इसमें एक से एक शूर वीर अपनी बहादूरी अपने अदम में साहस्वर्य और पराक्रम का इतिहास लिए बैठे थे संजोग छित्री समझ चुके थे कि जिस रहा पर वो चल पड़े हैं वो इतन आसान होने वाली नहीं है पैरा इस्पेशल फोर्स उपर से नाइन पैरा एसफ लेकिन छेत्री निश्चे कर चुके थे यहां से निकलने के बाद संजोग छेत्री अब पैरा टूपर या कहें पैरा कमांडो संजोग छेत्री बन चुके थे संजोग की यूनिट नाइन पैर दिन था, हर रोज की तरह संजोग और उनकी यूनिट तैयार थी किसी भी आतंकी विरोधी ओप्रेशन के लिए, तारीक थी 22 जून 2003, जगह रजोरी सेक्टर का सुरंग कोट इलाका, इस इलाके को रेड जोन घोशित कर दिया गया था, आपको बता दें रेड जोन मतलब ऐसी जगह जहां आतंकियों की ताधात काफी जादा हो, नाइन पैरा एसेफ को दुश्मनों को निट्रलाइस करने का आदेश मिला, संजोग और उनकी टीम ने इलाके में सर्च ओपरेशन चलाया, लेकिन कोई फाइदा नहीं हुआ, सुनसान जंकल, तभी अचानक गोलियों की तर्ताहार्ट वहाँ फैले सन्नाते को खत्म कर देती है, ये आतंकी थे, जो छुपकर जवानों पर अंधा धुन फाइरिंग कर रहे थे, नाइन पैरा एसेफ की टीम के जवान पेडों और पत्थरों की आड ले लेते हैं, लेकिन फाइरिंग इतनी हैवी थी, कि जादा द देर तक वो बच नहीं पाएंगे, और तभी सन्जोक छितरी एक बहादुरी भरा, एक साहस भरा कदम उठाते हैं, वो उस गुफा की ओर बढ़ते हैं, जिसमें आतंकी छुपे हुए थे, साथ ही उस ओर बढ़ते वक्त वो हैंड गिनेट फेकते हुए, फाइरिंग करते इसी दोरान उन्होंने दो आतंक्यों का भी खात्मा कर दिया था, लेकिन सामने से आ रही अंदादुन गोलियों ने संजोक के कंधे, शरीर के दूसरे हिस्सों को बुरी तरीके से जखमी कर दिया था, संजोक छितरी वही गुफा के बाहर ही जमीन पर बेहोश हो करके गिर आतंक्यों को लगा कि संजोक छितरी को उन्होंने मार गिराया है, दूसरी तरफ संजोक के साथियों को भी लगा कि ये संजोक छितरी अब नहीं रही, उनके जमीन पर गिरने के बाद भी आतंक्यों के अंदर संजोक का खौफ ऐसा था, कि वो उनके उपर लगातार काम खत्म कर लेता है यानि कोई दुश्मनों को निस्तनाबूत कर देता है आतंकी जैसे ही संजोग के पास पहुचते हैं वो अपना चाकू निकाल लेते हैं यानि कि संजोग अचानक से उठ खड़े होते हैं और अपना चाकू निकाल लेते हैं ये देख आतंकी भाग खड़े होते हैं, इसी बीच वो एक आतंकी को वहीं चाकों से ही गोद-गोद कर मौत के घाट उतार देते हैं। और जाते जाते दुनिया को ये बता जाते हैं कि वो उस पैरा-SF के जाबास कमांडो हैं जो अपने साहस पराकरम और बलिदान के लिए पूरी दुनिया में जानी जाती हैं। इसका ये पराकरम देख सभी साथी जवानों के अंदर भी जोश भर जाता हैं। जिसके बाद उनकी यूनिट तेरा और आतंकियों को जहन्नुम का रास्ता दिखाती हैं। और एक पाकिस्तान में ट्रेनिंग लिए हुए आतंकी को जिन्दा पकड़ लेती हैं। जिस ओपरेशन के तहट ये आतंकी मारे गए उसका नाम था ओपरेशन सर्प विनाश। मतलब की साप का फन को चलना। इस ओपरेशन में लगबग 21 आतंकियों को मार गिराया गया था। और इस ओपरेशन का अंत पैरा ऐसब संजोग छित्री के विर्गती को प्राप्थ होने के बाद हुआ। मरोणो प्रांत पैरा कमांडो संजोग छित्री को उनके अदम में सौर्य और पराक्रम के लिए शांती काल के सबसे बड़े वीरता सम्मान अशोक चक्र से सम्मानित किया गया। जैसे उनकी बहन संगीता ने लिया। वाकई में भारतमा के इन वीर सत्पूतों की ही वज़े से आज हम और आप आजादी का आनंद ले पाते हैं। लेकिन दुरभाग की ये है कि हमारे पास समय नहीं है इन वीरों की गाथाओं को अपने बच्चों को सुनाने का। यहां तक कि इन बहादुर वीर काथाओं की क नहीं बहाया जाता। गर्व करना तो छोड़ी दीजे साहब। लेकिन इन जवानों की खुवी पता है क्या है आपको। आपके लाख नजर अंदाजी के बाद भी ये अपने कर्टव्य को पूरी इमानदारी से निभाते हैं। सर्दी, गर्मी, बरसा, दिन, रात ये जवा विडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं, तो हमारी चैनल को सबस्क्राइब कर बेल आइकन दबाना ना पूले। अगर आप हमारी वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो और लाइक करना ना भूले।